दोस्तों मैं सवरमली का आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ डेली करेंट अफेर क्वीज में आज हम देखने वाले हैं एक जून की करेंट अफेर को जोकि सब भी परिक्साओं के लिए मैत पून रहेगी डेली करेंट अफेर क्वीज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करेंट अफेर के कोशन आंसर को कवर कराता हूँ जोकि पूरे दिन की करेंट अफेर होती है अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से कोशन पूछूंगा जिसका आंसर सभी को कमेंट बोक्स में बताना होगा कोशन है हाल ही में किसने केंद्रे सतरक्ता आयुक्त के रूप में सपत ली है तो जल्दी से इस कोशन का आंसर कमेंट बोक्स में बताएगा शुरू करते हैं आज की करनेंट अफेर को और पहला कोशन आपकी स्क्रीन पर है उत्तर परदेश के नए कारेवाहक डीजीपी के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है तो मेरे प्यारे दोस्तों पहले कोशन का राइट आंसर क्या रहेगा विजे कुमार जी को यानि की ओप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा तो ये आपको याद अखना है दूसरा कोशन आता है किसे हिमाचल परदेश हाई कोट के नए मुख्य न्यादीज के रूप में न्यूक्त किया गया है दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है जस्टिस MS रामचंदर राव जी को यानि की ओप्शन भी राइट आंसर हो जाएगा दूसरे कोशन का सही उत्तर दोस्तों तीसरा कोशन आता है महाराश सरकार ने किसे इसमाइल एम्बेसेडर के रूप में नामित किया है तो प्यारे दोस्तों तीसरे कोशन का सही उत्तर रहेगा सचिन तेंदुलकर जी को यानि की ओप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा तीसरे कोशन का सही उत्तर कोशन नमबर फोर है भारत की मेजबानी में संगाई सहयुक सिखर सम्मेलन यानि की SEO का आयोजन कब किया जाएगा प्यारे दोस्तों कोशन नमबर फोर का सही उत्तर रहेगा चार जुलाई को आयोजन किया जाएगा यानि की C राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कोशन नमबर फाइव है G20 एनर्जी टांजिशन मिनिस्ट्रियल के साथ चोधवी क्लीन एनर्जी बैठक का आयोजन कहा किया जाएगा तो पांचवे कोशन का सही उत्तर रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों गोवा में यानि की B राइट आंसर हो जाएगा पांचवे कोशन का सही उत्तर मेरे प्यारे दोस्तों देखे अगर आप लोग को डेली करेंट फिर की पीडियाप डाउनलोड करनी हैं तो Only Top Study एप को डाउनलोड करिए फाइव स्टार की रेटिंग करिए और करेंट फिर पीडियाप आले सेक्शन में जाके आप पीडियाप ले सकते हैं 6000 के कोशन आंसस की जो हमारी मास्टर पीडियाप है प्यारे दोस्तों इस मास्टर पीडियाप में आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाते हैं और ये सभी परिक्साओं के लिए मैत्पून हैं इसलिए इसको मास्टर पीडियाप बोला गया है इसमें आपको हिस्टरी जोगरफी, पॉलेट एकनोमिक्स, कम्प्लीट साइन्स, कम्प्लीट करेंट अफेर, कम्प्यूटर, स्टेटिक, जीके सब कुछ बिल जाता है और इस पीडियाप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में दिया गया है या फिर आप हमें इस वोट्सप नंबर पे मैसिज करके भी इस पीडियाप का लिंक ले सकते हैं कोई प्रोब्लम आती है या कोई डाउट है तो वो भी पूछ सकते हैं अगला कोईशन आता है कोविड वर्स की सवास्त सुचकांग रिपोर्ट में सिर्ष परदशन करने वाला राज्य कौन से हैं तो इस कोईशन का दोस्तो राइट आंसर क्या रहेगा चटे कोईशन का राइट आंसर हो जाएगा उप्रुक्त सभी यानि की इसमें केरल, तमिलनाडू और तिलंगना ये सिर्ष पर रहे हैं यानि की डी राइट आंसर हो जाएगा कोईशन नमबर साथ आता है सेवन्टिसिक्स्ट कांच्षिय फिल्म फेस्टिवल 2023 में सबस्रेस्ट अभिनेत्री का पुरुषकार किसे परदान किया गया साथवे कोईशन का दोस्तो राइट आंसर क्या रहेगा मरवे दिजदार जी को यानि की ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर साथवे कोईशन का सही उत्तर ये आपको याद अखना है कोईशन नमबर एट आता है सराप पर सवास्तितावनी लागू करने वाला दुनिया का दूसरा और यूरोप का पहला देश कौन सा है दोस्तो आठवे कोईशन का राइट आंसर हो जाएगा आइरलेंड यानि की ओप्षण ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो कोईशन नमबर नाइन है विस्व तमबाकू निशे दिवस वर्ल्ड नो टमैको डे कब मनाया जाता है इस कोईशन का दोस्तो राइट आंसर रहेगा ओप्षण सी यानि की इकतिस मही को मनाया जाता है वर्ल्ड नो टमैको डे यानि की नोवे कोईशन का राइट आंसर सी हो जाएगा नमबर टैन है हिंसा गरस्त कि सराज्य की ओलंपिक विजेता सहीत ग्यारा खिलाडियों ने सांती जल्द बहाल नहीं होने पर किंद्र सरकार को मेडल लोटाने की चेतावनी दी है तो दसवे कोईशन का राइट आंसर रहेगा दोस्तो बिल्कुल सही है मनेपूर यानि की बी राइट आंसर हो जाएगा दसवे कोईशन का सही उत्तर आप लोग इस सेशन को रेगुलर देखते हैं तो प्लीज यार दिल से लाइक जरूर किया करें अपने भाई बहन दोस्तो भी कॉम्पेटिटिव एक्जाम की चारी करते हैं उन तक भी इस वीडियो को जरूर सेयर कर दिया करें दस मिनट की वीडियो होती है और सारी करेंट फिर आपको फटाफट मिल जाती है तो हमारी मेहनत को आप थोड़ा से सपोर्ट करिए व्यूज बहुत ही कम है मैं चाहता हूँ कि ये वीडियो हर एक बच्चे तक पहुँचनी चाहिए इंडिया में चाहिए वो किसी की भी वीडियो देखता है तो दस मिनट के लिए तो टाइम यहां भी निकाल सकता है ठीके तो इस कोशन का राइट आंसर हैगा दोस्तो इस्टेट टमेको कंट्रोल सेल मेगालिये एक तो इनको दिया गया है ठीके और एक सेंटर फोर मल्टी डिसिप्लीनरी डिवलप्मेंट रिसर्च जो की धारवाड करनाटक में है तो इनको दिया गया है यानि कि A और B दोनों हो जाएगा तो राइट आंसर D हो जाएगा दोस्तो ग्यारवे कोशन का सही उतर ये आपको याद अखना है वई कोशन अमबर 12 है हाल ही में किसने उत्सरजन कम करने के लिए एथनोल डीजल मिस्रन विक्सित किया है तो राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा बारवे का राइट आंसर हो जाएगा आपका C अगला कोशन आता है हाल ही में आजीवन सीखने के अवसर पैदा करने पर भारत और कौन सा देश सहमत हुए है राइट आंसर आएगा दोस्तों भारत और सिंगापूर यानी की C राइट आंसर हो जाएगा तेरवे कोशन का सही उत्तर ये आपको याद अखना है कोशन नमबर 14 है हाल ही में कहां के रासपती ने नए सक्त सैमलेंगिंग विरोधी कानून को मंजूरी दी है तो इस तो कोशन नमबर 14 का राइट आंसर रहेगा ओप्शन C युगांडा में तो ये आपको याद रखना है C is the right answer very very important question कोशन नमबर 15 है हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने नए आवास योजना की घोशना की है पंदरवे कोशन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तो नए आवास योजना की घोशना दोस्तो उडिसा राज्य के मुख्यमंत्री ने की है कोशन नमबर 16 है हाल ही में स्पीक मेके के आठवे अंतरास्तिय सम्मेलन का उदगाटन कहां हुआ है सोलवे कोशन का राइट आंसर दोस्तो रहेगा आपका नागपूर में यानि की सी राइट आंसर हो जाएगा कोशन नमबर 17 है हाल ही में जोती यार जी ने टीम मिटिंग 2023 एथलेटिक्स मीट में कौन सा पदक जीता है तो सतरवे कोशन का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा बिल्कुल सही है नोड़े संपदक जीता है यानि किसी इस दा राइट आंसर ये आपको याद लखना है कोशन नमर 18 है हाल ही में कहां खीर भवानी मेला आईजित किया गया है अठारवे कोशन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा खीर भवानी मेला आईजित किया गया है दोस्तों जम्मु कस्मीर में यानि कि B राइट आंसर हो जाएगा अठारवे कोशन का सही उत्तर ये आपको या दकना है Q 19 है हाल ही में चर्चा में रहा तुफान मावर का सम्भन किस महसागर से है तो 19 वे qeotion का राइट आंसर क्या रहेगा परसांत महसागर से है दोस्तो राइट आंसर आप्शन ए हो जाएगा Q 21 है हाल ही में जंबू चिडिया घर किस राजय में खोला गया बीसवे कोशन का दोस्तो राइट आंसर रहेगा जम्बू चीडियागर मेरे प्यारे दोस्तो जम्बू कस्बीर में खोला गया है यानि की बी राइट आंसर हो जाएगा बीसवे कोशन का सही उत्तर देखे ये तो थे हमारे बीस का इंटरफेर के कोशन आंसर अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में आज का हमारा होमवर्क का कोशन है बीते वित्यवर्स 2022-23 बे NPA सम्मन्द में कौन सा बैंक सिर्ष पर रहा है इस कोशन का आंसर आप लोग कमेंट बोक्स में बताएंगे और जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूँगा इंपोर्टेंट कोशन है सभी स्टूडेंट ट्राइ करिए आज का हमारा कोशन ओव दे है राज्ये सबा को कोन भंग कर सकता है जल्दी से आंसर बताइए पांच सेकिंड का समय आपको दिया जाता है दोस्तों राज्ये सबा को कोन भंग कर सकता है तो देखे राज्ये सबा एक पर्मनेंट हाउस है तो इन में से कोई भी राज्ये सबा को भंग नहीं कर सकता ना रास्पती ना परधान मंत्री ना उपरास्पती तो इन में से कोई नहीं तो right answer D हो जाएगा आज की question of the day के answer का मेरे प्यारे दोस्तों कल का हमारा homework का question था सतलू जल विदूत निगम लिमिटिड यानि की SJVN किस देश में दूसरी जल विदूत प्रियोजना विक्सित करेगा तो right answer हो जाएगा नेपाल में तो कल के homework का answer है option C ये भी आपको याद अखना है PDF लेने के लिए only top study app को डाउनलोड करिए 5 star की rating करिए उसके बाद में आपको या से PDF मिल जाएगी और जो 6000 के question answers की master PDF है दोस्तों इस master PDF को आप मातर 150 रुपीज में ले सकते हैं इसके साथ में static gk बिलकुल free मिल जाएगी और ये PDF मिलेगी आपको हमारे या तो नीचे description box में जो link दिया गया है उस पे click करके या फिर आप हमेरे whatsapp नंबर पर message करिए कि sir master PDF का link भीज़ेजे आपको link भीज़े जाएगा और ये सारी PDF आपको whatsapp पर भी मिल जाएगी अगर आप हमें whatsapp पर ही contact करते हैं तो ये सारी PDF आपको whatsapp पर भी मिल जाएगी तो आप फटा-फट इस number पर message कर दीज़ेगा skin sort लेना इस slide का ताकि आपको बाद में number ढूणना ना पड़े वीडियो पसंद आई है तो like कर दीज़ेगा share कर देना अपने दोस्तों के साथ में भाई बैन के साथ में जो भी त्यारी कर रहे हैं किसी भी exam की और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को subscribe करके bell icon को on कर लिजे ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो thank you so much bye bye everyone take care ख्याल लग अपना